Hello everybody, welcome to Smartest Class. ये है पेज नंबर 8 French Revolution का the outbreak of the revolution, मतलब जो रिवॉल्यूशन था वो आखिर कैसे हुआ, उसका आउटब्रेक कैसे होता है, राइट। तो यहाँ पे आप देखते हो सबसे पहले लुई 16 के ऊपर इतना प्रेशर आ चुका होता है कि उसको क्या करने पड़ते हैं, टैक्सेस को इंक्रीज करने पड़ते हैं। बट वो टैक्सेज खुद से इंक्रीज नहीं कर सकता था, तो जो प्रोसेस थी वो क्या थी कि उसको एस्टेट्स जनरल की मीटिंग बुलानी पड़ती थी। इससे पहले भी जब टैक्स इंक्रीज किए गए थे तो एस्टेट्स जनरल की मीटिंग बुलानी पड़ी थी। तो यहाँ पर एस्टेट्स जनरल की मीटिंग बुलाने का फैसला लुई 16 ले लेता है और एस्टेट्स जनरल की मीटिंग बुलाई जाती है फिफ्थ मई 1789 को। आपको ये डेट याद रखनी है कि एस्टेट्स जनरल की जो मीटिंग बुलाई गई थी वो कब बुलाई गई थी, फिफ्थ मई 1789 को, राइट। अब यहाँ पर जो मीटिंग होती थी उसके अंदर तीनों स्टेट्स पार्टिसिपेट करते थे। फर्स्ट स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव्स 300, सेकंड स्टेट के भी 300 और थर्ड स्टेट के 600 रिप्रेजेंटेटिव्स शामिल होते थे, पार्टिसिपेट करते थे। और हमारे डेमोक्रेसी में जो होता है one person one vote one value, वो यहाँ पे नहीं था। यहाँ पे क्या था, यहाँ पे था one state one vote one value. कितने वोट्स की जरूरत पड़ती थी टैक्सेस को इंक्रीज करने में? तो टैक्सेस को इंक्रीज करने में 2 वोट्स की जरूरत पड़ती थी, जहाँ पे फर्स्ट स्टेट वाले तो टैक्स पे करते नहीं थे, सेकंड स्टेट वाले भी टैक्स पे करते नहीं थे, केवल थर्ड स्टेट को ही टैक्स पे करना पड़ता था। जो इस बार थर्ड स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव थे वो कोई पीजेंट वगैरह नहीं थे, वो बहुत ही हाई क्लास सोसाइटी के रिच और एजुकेटेड लोग थे। पीजेंट, आर्टिशन और वुमेन, इन तीनों की ही एंट्री इस बार अलाउड नहीं थी और नहीं इनकी एंट्री अलाउड थी, तो इनके लिए इन्होंने अपने लेटर्स लिखे थे। लेटर्स के अंदर इन्होंने अपने ग्रीवेंसेस, ग्रीवेंसेस आपकी बुक में दिया हुआ होगा, ग्रीवेंसेस का मतलब शिकायतें, तो इन्होंने 40,000 लेटर्स में अपनी शिकायतें लिख के दी थी जो यहाँ पे डिस्कस की जानी थी एस्टेट्स जनरल की मीटिंग में। अब यहाँ पे थर्ड स्टेट जब सारे लोग बैठ जाते हैं तो थर्ड स्टेट के लोग जो होते हैं वो डिमांड करते हैं राजा से कि एस्टेट्स जनरल में वन पर्सन वन वोट होना चाहिए, वन रिप्रेजेंटेटिव वन वोट होना चाहिए, वन स्टेट वन वोट नहीं होना चाहिए। लेकिन राजा उनकी डिमांड को एक्सेप्ट करता है क्या? No. King rejected their demand. ये देखिए लिखा हुआ है मैंने, डिमांड वाज रिजेक्टेड। ये सारे लोग क्या करते हैं, यहाँ से वॉकआउट कर जाते हैं। आप अपनी बुक में देखे होंगे लिखा होगा कि दे वॉक्ड out of assembly, ठीक है। तो ये वॉकआउट कर जाते हैं। अब फाइनली यहाँ के बाद ट्वेंटियथ जून को ये लोग दोबारा से इकट्ठा होते हैं। ट्वेंटियथ जून को क्यों इकट्ठा होते हैं पता है आपको? ट्वेंटियथ जून को इसलिए इकट्ठा होते हैं क्योंकि ट्वेंटियथ जून में इंडोर टेनिस कोर्ट जो वर्सैले पैलेस में ही होता है, वहाँ ये गैदर होते हैं और ये एक ओथ लेते हैं, शपथ लेते हैं। इस पे एक क्वेश्चन भी आता है, write a short note on tennis court oath. तो टेनिस कोर्ट में ये लोग इकट्ठा होके शपथ लेते हैं कि हम तब तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि हम फ्रांस को कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की ना बना दें, राइट। तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की इसके अगले वीडियो में हम डिस्कस भी करेंगे और डिसाइड करते हैं कि हम जो है तब तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक हम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, देखो यहाँ मैंने लिखा है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की ना बना दे, जहाँ पर देश में कॉन्स्टिट्यूशन भी हो और मोनार्की मतलब राजा भी हो, लेकिन उसकी पावर को हम लिमिट कर देंगे जिससे वो हमारे ऊपर अत्याचार ना कर सके। आगे इसको सपोर्ट करते हैं मीराब्यू और एबेसीए। मीराब्यू आते हैं एक नोबल फैमिली से और एबेसीए होते हैं एक प्राइस्ट, है ना, क्लर्जी होते हैं एबेसीए, राइट। तो ये मीराब्यू और एबेसीए ये लोग इस मीटिंग को जो टेनिस कोर्ट में हो रही होती है इसको ये लोग गाइड करते हैं, लीड करते हैं। फाइनली ऐसी सिचुएशंस फ्रांस में डेवलप हो जाती हैं। ये ट्वेंटी जून की बात हम कर रहे थे, ये लोग सारे लग जाते हैं कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में। जैसे जो फसल होती है वो बहुत ही ख़राब हो जाती है और इतनी ख़राब हो जाती है कि वहाँ पे सबसिस्टेंस क्राइसिस की स्थिति हो जाती है। फूड बहुत प्राइसेस बहुत हाई हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि फूड शॉर्टेज हो जाती है और जो सप्लायर होते हैं वो सप्लाई को क्या करते हैं, होल्ड कर लेते हैं, मतलब उसको होल्ड कर लेते हैं, उसको रख लेते हैं छिपा के, जिससे जब प्राइसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे तब उनको सेल करेंगे, राइट। फाइनली सारा कुछ होते होते फिर वो र्यूमर फैलते हैं कि किंग हैज़ ऑर्डर्ड, क्योंकि पेरिस में सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी होती है और र्यूमर फैलता है कि राजा ने जो है वो ट्रूप्स को छोड़ दिया है कि इनको मार दो, है ना। तो उस र्यूमर को फैलने की वजह से कुछ लोग बैस्टिल को जाके तोड़ देते हैं और फोर्टीन जुलाई को हो जाता है स्टॉर्मिंग ऑफ बैस्टिल। फिर पेरिस में सिचुएशन बहुत ख़राब हो जाती है और राजा फाइनली बोल देता है कि I am ready to sign the constitution, मतलब मैं कॉन्स्टिट्यूशन को साइन करने के लिए रेडी हूँ, लाओ तुम्हारा कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ है। तो Louis sixteen accepts constitution, right. इसके बाद लुई सिक्सटीन साइन कर देता है और फ्रांस बन जाता है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। और फिर गवर्नमेंट को वहां पर क्या मिलते हैं, टू बिलियन लिब्रे के, अ, जो एसेट्स होते हैं वो गवर्नमेंट वहां पे एक्वायर कर लेता है।